जय हिंद दोस्तों, मैं अनिल कुमार फिर से अपने YouTube channel Anil arts classes Sitamarhi में आप लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज का जो मेरा टॉपिक है वो आपको 23 सितंबर से जुड़ा हुआ Current Affairs है। तो इस टॉपिक में आज हम लोग 23 सितंबर से जुड़े हुए जो महत्वपूर्ण प्रश्न है उसका हम लोग विश्लेषण करेंगे। इसके अलावा इससे जुड़े जो परंपरागत प्रश्नों का उसका भी विश्लेषण करेंगे। तो आइए, अभी हाल ही में क्या हुआ है कि 22 सितंबर को आपको विश्व राइनो दिवस मनाया गया, यानी कि विश्व गेंडा दिवस जो है वो आपको 22 सितंबर को मनाया गया है। और ये जो विश्व राइनो दिवस है यह आपको वर्ष 2010 से मनाया जाता है। तो इसका उद्देश्य क्या है कि जो दुनिया भर में गेंडा की जो प्रजाति है जो विलुप्त हो रही है उस प्रजाति को क्या करना है, बचाना है, ठीक है। तो यहाँ से एक प्रश्न आ जाएगा कि इसमें विशेष रूप से किस प्रकार के जो गेंडा है उसको शामिल किया गया है, ठीक है। तो इसमें मुख्य रूप से आपको गेंडा की जो पांच मौजूदा प्रजाति है उसको शामिल किया गया है, जिसमें आपको ब्लैक राइनो है, इसके अलावा आपको व्हाइट राइनर है, इसके अलावा ग्रेटर वन हॉर्नेड राइनो है, इसके अलावा आपको सुमत्रन राइनो है, इसके अलावा आपको जावा राइनो है। तो यहाँ से एक प्रश्न और आएगी कि ये जो वर्ल्ड राइनो दिवस है इसको मनाने का जो शुभारंभ किया था वह किसने किया था? तो वो आपको डब्ल्यू डब्ल्यू एफ किया था, यानी कि world wide fund for nature ने किया था। तो ये जो डब्ल्यू डब्ल्यू एफ है यह है क्या? तो यह एक आपको अंतर्राष्ट्रीय गैर सरकारी संगठन है जो जंगल संरक्षण और पर्यावरण पर मानव प्रभाव को कम करने के क्षेत्र में काम करता है। और इसकी जो स्थापना हुई थी उन्नीस सौ इकसठ में। तो आपसे यहाँ से प्रश्न किया जाएगा कि डब्ल्यू डब्ल्यू एफ की स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ इकसठ में, और इसका मुख्यालय जो है आपको स्विट्जरलैंड के ग्लैंड में है। आज ही के दिन यानी तेईस सितंबर अठारह सौ छियालीस ईस्वी को वरुण ग्रह की खोज हुई थी। तो वरुण ग्रह की जो खोज करने वाले आपको खगोल विज्ञानी थे वह थे आपको जोहान गाले और आपको फ्रांस के एक और खगोल विज्ञानी थे जिनका नाम था उवरेन ली बेरिन एर। इन्हीं के द्वारा वरुण ग्रह की खोज की गई थी। तो आइए थोड़ा सा हम वरुण के बारे में जान लेते हैं। तो वरुण जो है सौर मंडल में क्या है कि सूर्य से सबसे दूर स्थित ग्रह है और आकार में चौथा सबसे बड़ा ग्रह है। तो आइए थोड़ा सा यहाँ पर हम जान लेते हैं और ग्रह की स्थिति के बारे में। तो सौरमंडल का जो केंद्र होता है वो आपको सूर्य होता है और सूर्य से बढ़ते दूरी के अनुसार जो ग्रहों का क्रम है यह इस प्रकार है। तो सूर्य के सबसे निकट जो है वो आपको बुध है, फिर आपको शुक्र है, पृथ्वी है, मंगल है, बृहस्पति है, शनि है, अरुण है और वरुण है। फिर हम यहाँ से बात करेंगे कि आकार के अनुसार ग्रहों का जो क्रम है वह कैसा है। तो देखिए, आकार में जो सबसे बड़ा ग्रह है वो आपको बृहस्पति है, फिर इसके बाद आपको बृहस्पति के बाद जो हो गया वो आपको शनि हो गया, शनि के बाद अरुण हो गया, अरुण के बाद वरुण हो गया, फिर आपको पृथ्वी हो गया, शुक्र हो गया, मंगल हो गया, बुध हो गया। तो इस प्रकार से हम क्या जाने कि सूर्य के जो सबसे निकट का ग्रह है वो आपको बुध है और सूर्य से जो सबसे दूर का ग्रह है वह आपको वरुण है। सूर्य से यह बढ़ते दूरी के अनुसार हो गया। अब हम बात करते हैं आकार के अनुसार सबसे बड़ा ग्रह। तो आकार के अनुसार जो सबसे बड़ा ग्रह है वो आपको बृहस्पति है और सबसे छोटा जो है वो आपको बुध है। हाल ही में इटालियन ओपन टेनिस टूर्नामेंट 2020 के जो एकल विजेता बने हैं वो आपको Novak Djokovic बने। वहीं महिला वर्ग में आपको simona halep बनी है। तो यहाँ से एक प्रश्न किया जा सकता है आपसे कि simona halep किस देश की है? तो simona halep जो है वो आपको रोमानिया की है, वहीं आपको Novak Djokovic जो है सर्बिया के हैं।
तो ये जो Novak Djokovic है यह अभी दुनिया के नंबर वन टेनिस खिलाड़ी है, ठीक है। वहीं आपको महिला वर्ग में जो नंबर वन टेनिस खिलाड़ी है वो आपको एस्ले वाटी है, जो कि ऑस्ट्रेलिया की है। अब हम बात करते हैं कि Novak Djokovic जो है अभी हाल में चर्चा में क्यों है। तो Novak Djokovic जो है Rodger Federer के बाद क्या है कि सबसे अधिक दिनों तक नंबर वन बने रहने का रिकॉर्ड बनाया है। अभी यह दुनिया के नंबर वन टेनिस खिलाड़ी भी है, लेकिन ये जो प्रवेश किए हैं आपको नंबर वन रहते हुए दूसरे सतासीवां सप्ताह जो है उसमें यह प्रवेश किए, इसलिए यह चर्चा में। तो आइए यहाँ से हम बात करते हैं, ये जो Rodger Federer है, ठीक है, Novak Djokovic है और Rafael Nadal है, इनको टेनिस का त्रिमूर्ति कहा जाता है। और सबसे अधिक ग्रैंड स्लैम जीतने वाले जो खिलाड़ी है वह भी आपको कौन है, Rodger Federer है, जिनके नाम बीस ग्रैंड स्लैम खिताब है। वहीं आपको दूसरा नंबर पर Rafael Nadal है, जिनके नाम उन्नीस ग्रैंड स्लैम खिताब है। वहीं आपको तीसरा नंबर पर Novak Djokovic है, जिनके नाम आपको अठारह ग्रैंड स्लैम खिताब है। तो इन तीनों को क्या कहा जाता है, तो टेनिस की त्रिमूर्ति कहा जाता है, ठीक है। वही हम बात करते हैं महिला वर्ग में सबसे ज़्यादा ग्रैंड स्लैम खिताब कौन जीती हुई, तो वो आपको मार्गरेट कोर्ट है, जिनके नाम आपको चौबीस ग्रैंड स्लैम खिताब है, ऑस्ट्रेलिया की है मार्गरेट कोर्ट। वहीं दूसरा नंबर पर आपको सेरेना विलियमसन है, जो कि आपको ऑस्ट्रेलिया सॉरी अमेरिका की है और इनके नाम आपको तेईस ग्रैंड स्लैम खिताब है। वहीं आपको तीसरा नंबर पर जो है जर्मनी के स्टेफी ग्राफ है, जिसके नाम बाईस ग्रैंड स्लैम खिताब है। तो इन सारे तथ्यों को आप वीडियो पॉज करके लिख लेंगे, क्योंकि आपके एग्जाम में इससे बहुत सारे प्रश्न जो होते हैं वो आते हैं। अब हम बात करते हैं नेपाल के पर्वतारोही ang reeta sherpa का, जिनका हाल ही में निधन हो गया। तो ये जो ang reeta sherpa है, इन्होंने क्या किया था कि अपने जीवन अवधि में दस बार क्या किए थे कि आपको माउंट एवरेस्ट पर चढ़े थे, वो भी बिना ऑक्सीजन के, इसीलिए इन्हें स्नो लेपर्ड के नाम से भी जाना जाता है, यानी कि स्नो लेपर्ड कहने का मतलब हुआ हिम तेंदुआ, ठीक है। तो अगर आपसे प्रश्न पूछा जाएगा कि बताइए कि अभी हाल ही में दुनिया के महान पर्वतारोही जो थे आपको ang reeta sherpa, इनका निधन हो गया है, इनका संबंध किस देश से है? तो इनका संबंध जो है नेपाल से है, ठीक है, और इन्हें स्नो लेपर्ड के नाम से जाना जाता है। और ये उन्नीस सौ तिरासी से लेकर उन्नीस सौ छियानवे के बीच में दस बार बिना ऑक्सीजन के क्या हुए कि आपको माउंट एवरेस्ट पर चढ़े हुए। और माउंट एवरेस्ट जो है दुनिया की सबसे ऊंची चोटी है, जो कि हिमालय पर्वत श्रेणी का क्या है, एक हिस्सा है। अब आइए अब हम बात करते हैं नेपाल के बारे में, जो कुछ जानकारी है। तो अभी नेपाल के जो राष्ट्रपति है वो आपको श्रीमती विद्या देवी भंडारी है। वहीं नेपाल के अभी प्रधानमंत्री जो है के पी शर्मा ओली है। और नेपाल की जो करेंसी अभी नेपाली रुपया है और नेपाल की जो राजधानी है काठमांडू है। आइए अब हम बात करते हैं एलएसी के बारे में। तो एलएसी जो है आखिरकार क्या है? तो देखिए एलएसी का मतलब होता है line of actual control, यानी कि वास्तविक नियंत्रण सीमा रेखा, और इसका जो निर्धारण हुआ था उन्नीस सौ बासठ के भारत चीन युद्ध के बाद हुआ था। तो ये जो एलएसी है ये आपको भारत और चीन के बीच क्या है, एक वास्तविक नियंत्रण सीमा रेखा है। और यह सीमा रेखा आपको जम्मू कश्मीर के जो भारत अधिकृत क्षेत्र है और आपको चीन के जो अधिकृत क्षेत्र है जिसको हम लोग अक्साई चीन कहते हैं, उसको क्या करता है, अलग करता है। तो अगर आपसे प्रश्न किया जाता है कि एलएसी किसे अलग करता है, तो एलएसी जो है वो आपको अक्साई चीन और भारत के जो अधिकृत कश्मीर है उसको क्या करता है, अलग करता है। और यह रेखा जो है आपको लद्दाख, कश्मीर, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश से होकर क्या होती है, गुजरती है। और इसका निर्धारण कब हुआ था, तो उन्नीस सौ बासठ के भारत चीन युद्ध के बाद हुआ था।